नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं मूर्छा भगाने की कुछ एक आसान होममेड रेमेडीज़ के बारे में। मूर्छा मतलब कि बेहोशीपन। आप कभी-कभी देखते हैं कि लोग बेहोश होकर के गर्मी की वजह से या किसी भी अन्य कारण की वजह से या बहुत बदबूदार चीज़ को सूंघ लेने की वजह से, बहुत सारे रीजन्स हो सकते हैं, गिर जाते हैं, उनको मूर्छा आ जाती है। तो कैसे आप उनको वापस सही कर सकते हैं, इसी के लिए हम आज आप सभी के लिए कुछ एक आसान होममेड रेमेडीज़ से जुड़ी हुई जानकारी लेकर के आए हैं। जी हाँ, स्त्री का दूध पिलाने से अथवा नस्य देने से बेहोशी दूर हो जाती है। ये बहुत ही कारगर औषधि के रूप में कार्य करती है किसी के लिए भी। आँखों में इसके अलावा गुलाब जल के छींटे देने से गर्मी की बेहोशी दूर हो जाती है। कोई अगर धूप में जा रहा है और बहुत ज़्यादा गर्मी की वजह से उसे बेहोशी आई हो तो उसकी आंखों में आप गुलाब जल डाल दीजिए, ठीक हो जाएगा। छः माशा चंदन और एक माशा कपूर घीस करके मस्तिष्क पर लगाने से बेहोशी दूर हो जाती है। इसके अलावा कौच की सूखी फली को शरीर पर रगड़ने से मूर्छा दूर हो जाती है। पुदीने के हरे पत्ते कुचलकर सूंघाने से मूर्छा हट जाती है। बस करना होगा आपको कि पुदीने की हरी पत्तियों को पीस लेना है और सूंघाना है। आपको पीसना नहीं है, उसको केवल कुचलना है, ये ध्यान रखें, थूर लेना है। पके हुए सेब के रस में मिश्री मिला करके पिलाने से मूर्छा मिट जाती है। राई पीसकर सुंघाने से भी मूर्छा दूर हो जाती है। लोबान की धुनी नाक में देने से या खीरा काटकर सुंघाने से बेहोशी दूर हो जाती है। बेर का गुदा, काली मिर्च, नाग केसर और खस प्रत्येक बराबर मात्रा में ले लीजिए। सभी को लेकर के ठंडे जल के साथ पीस करके पिलाइए, इससे मूर्छा दूर हो जाएगी। रीठे को पानी में पीसकर दो से तीन बूंद नाक में टपकाइए, इससे मूर्छित रोगी को तुरंत होश आ जाता है। असगंध, नगौरी यानी कि नागौरी और शतावर छः छः ग्राम इसको कूटकर 250 ग्राम गाय के दूध में डाल दें। फिर 250 ग्राम पानी डाल करके आग पर चढ़ा दें। जब पानी जल जाए तब मिश्री मिला करके रोगी को एक सप्ताह तक पिलाएं। यह प्रयोग हिस्टीरिया में काफ़ी लाभकारी होता है। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ एक ऐसे आसान होममेड रेमेडीज़ थीं जिनके सहारे आप मूर्छा यानी कि बेहोशी की बीमारी को दूर कर सकते हैं। आप ध्यान रखें कि जब भी आपको धूप में जाना पड़े तो ठंडा पानी साथ लेकर के चलें, पानी हमेशा लेकर के, जैसा कि अब गर्मियों के दिन आ गए हैं, बहुत ज़रूरी होता है कि आप पानी पर्याप्त मात्रा में साथ लेकर के चलें ताकि स्वस्थ रह सकें। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।